दोस्तो हमारी प्रिथवी से सूरज करीब 14 करोड 95,97,900 किलोमेटर दूर है और यहाँ पर सूरज की रोशनी पहुंचने में भी करीब 8 मिनट और 20 सेकेंड तक का समय लग जाता है प्रिथवी से हम सूरज को रोश देखते हैं और हमें पता हैं कि सूरज का आकार कैसा दिखता है दोस्तो सॉलर सिस्टम के अन्य प्लानेट से सूरज का आकार एक समान नजर नहीं आता है कोई ग्रह से सूरज छोटा नजर आता है तो कई से बहुत बड़ा सूर्य से ग्रह करोडो किलोमेटर दूर इस्तित है और इनी अलग-लग दूरी की वज़े से सूर्य का आकार भी डिफरेंट नजर आता है तो चलिए दोस्तो आज किस वीडियो रिपोर्ट में हम अंत्रिक्स एजेंशियो दारा दिये गए रियल फूटेज और साथ ही कुछ वज़्यानिक दारा बनाए गए एनिमेटेड फूटेज से यह जानने की कोशिस करते हैं कि आखिर अन्य गरों से सूर्ज कैसा नजर आता है हेलो दोस्तो मैं हूँ आपका दोस्त सूर्य सांचोरी आप देख रहे हैं रहस्य टेलिविजिन यूट्यूब चैनल हमारा चैनल आपको अंत्रिक्स के बारे में 60 इक नोलेज प्रोवाइड करवाता है तो फिर एक सबस्क्राइब तो बनता है दोस्तो सबसे पहले अपन सुरुआद करते हैं सूर्य का सबसे नज़्दी की गरह बुद से बात करें सूर्य और बुद गरह की दूरी की तो बुद सूर्य से करीब 5 करोड 89 लाग किलोमेटर दूर है बुद की जमीन से सूर्य को देखने पर सूर्य प्रित्वी पर सूर्य की तुलना में 3 गुणा आकार में बड़ा नज़र आएगा और साथ ही प्रित्वी से दिखने वाले सूर्य की तुलना में काफी ज़्यादा चमकिला देखेगा बुद को सूरज का एक राउंड काटने में लगबग 88 दिन लेता है अभी जो आपको मोबाइल स्क्रीन पर जो एनिमेटेट तस्वीर दिख रहे है कुछ इस तरह बुद ग्रह की जमिन से सूरज नजर आएगा वीनस यानि सुक्र ग्रह दुस्तों वीनस और सूर्य के बीच की दूरी करीब 10 करोड 82,8900 किलिमेटर दूर है और इससे सूरज का एक चक्कर पूरा करने में करीब 225 दिन लग जाते है चंदरमा के बाद आकास में सबसे ज़्यादा चमंकने वाला अबजेक्ट सुक्र ग्रह सुक्र ग्रह को प्रत्वी से नंगी आँखों से भी आराम से देखा जा सकता है सुक्र ग्रह को सॉर्मनल का सबसे गर्म प्लैनेट माना जाता है वीनस प्लैनेट मरकरी से भी ज़्यादा गर्म है सुक्र ग्रह का वातावन बहुत ही गना है इसके एट्मोस्पेर में 95% कार्बन डाय उक्साइड मोजूद है जो ग्रीन हाउस गेंसों का प्रभाव पेदा करती है जिस वज़े से सुक्रग्रह की सतय का औस्तन तापमान 462 डिगरी तक पहुंच जाता है सुक्रग्रह की सतय से सुरज को देखने पर आपको सुरज की जगह धुंदली सी रोशनी नजर आएगी जैसा कि आप इस वीडियो फूटीज में देख सकते हैं यानि कि सुक्रग्रह पर आपको सुरज दिखेगा ही नहीं सुक्र ग्रह के इन घने सेल्फिरिक एसीद के बादलों की वज़े से सूरज को देख पाना मुस्किल है सुक्र की सतय से देखने पर आपको किवल धुंदली सी रोशनी ही नजर आएगी और सूरज आपको कभी नजर ने आएगा जैसा कि यह नजर आप इस तस्वीर में देख सकते हैं क्योंकि सुक्र ग्रह के घने वातावन की वज़े से सूरज की 90% रोशनी रिफलेक्ट हो जाती है सुक्र ग्रह की सतय कि आप रियल फुटेज भी इस वीडियो में आप देख सकते हैं प्रित्वी दोस्तो प्रित्वी से सूरज 14 करोड 95,97,900 किलमेटर दूर है प्रित्वी से सूरज को देखने पर कुछ इस तरह का नजर आता है वैसे आपको बदाने की कोई जरूत नहीं है क्योंकि प्रित्वी से सूरज तो आप रोज देखते हैं सौर मिंडल में प्रित्वी ही एक मात रिशा ग्रह जिस पर रहने लायक वातावरन है अब बात करते हैं सूरज से चोथा ग्रह मंगल की दूस्तो मंगल ग्रह सूरज से करीब 22,89,4,500 किलमेटर दूर है मंगल ग्रह प्रित्वी की तुलना में सूर्य से अधिक दूर है मंगल ग्रह की सत्य से सूरज को देखने पर प्रित्वी से सूर्य की तुलना में थोड़ा छोटा नजर आएगा मंगल ग्रहा पर काफी आंधिया जलती है जिसकार्ण मंगल ग्रहा का वातावरन दुंदला है जैसा कि आप इस फोटो में देख सकते हैं अब आजाते हैं सौर्मेंडल के सबसे बड़ा ग्रहा जुपिटर पर दुस्तों जुपिटर सुर्य से 77 करोड 83,000,000 किलोमेटर दूर है जुपिटर की हमारे प्रिस्वी की तरह कोई ठोस सतय नहीं है ये ग्रहा पूरा का पूरा गेंस से बना हुआ है जुपिटर प्लानेट का एट्मोस्पेर बादलों की कही परतों से मिलकर बना हुआ है ये बादल विबिन प्रकार की रासायनिक प्रक्रियाओं के वज़े से रंग बिरंगे नजर आते हैं सुर्य से बरस्पती की ज़्यादा दूरी होने की कारण यहाँ पर सुर्य की रोष्णी प्रत्वी की तुलना में 27 गुना तक कम पहुँचती है जुपिटर के बादलों की उपरी परत से देखने पर सुरज कुछ इस तरह का नजर आएगा जो देखने पर प्रत्वी से सुर्य की तुलना में काफी छोटा है सनी ग्रह सनी ग्रह अपने रिंग की वज़े से एक अलग पैचान के लिए जाना जाता है यह भी जुपिटर की तरह एक गेंसीय प्लानेट है और इसकी भी हमारे प्रत्वी की तरह कोई ठोस सतय नहीं सनी ग्रह सुर्य से करीब एक आरब 42 करोड उन 60,88,000 किलोमेटर दूर है इतना चमकिला यहां नहीं दिखता है जैसे कि आप वैग्यानिकोदारा बनाए गई इस एनिमिटेट फोटो में देख सकते है यूरेनस यानि की हिंदी में खहे तो अरून ग्रह यूरेनस ग्रह सुर्य से दो अरब 87,09,91,000 किलोमेटर दूर है यह ग्रह भी एक गेंशिय प्लानेट है यहां पर सूरज की रोशनी बहुत ही कम पहुंचती है और इसके एट्मोस्पेर से सूरज को देखने पर काफी दूर इस्तित दिखाई देता है यूरेनस के उप ग्रह एरियल से सूरज की एक एनिमेटेट तस्वीर देख सकते है जिसमें आप सूरज का नजारा देख सकते है नेप्चून यानि की वरून ग्रह यह सूरज से करीब 4.5 आरब किलोमेटर दूर है इस ग्रह को सूरज का एक चक्कर पूरा करने में 164 प्रित्वी साल लग जाते है नेप्चून भी एक गेंशी ग्रह यान से सूरज को देखने पर यूरेनस की तुल्णा में थोड़ा छोटा दिखाई देता है नेप्चून प्लैनेट पर सूरज की रोषनी बहुत ही कम पहुँचती है एक एनिमेटेट चितर के जरिये नेप्चून के मून ट्राइटरन से सूरज का नजरा देख सकते है अब बात करते हैं प्लूटो दूस्तों प्लूटो का अब ग्रह तो नहीं माना जाता है 2006 में हुई एक एस्ट्रोनोमिकल बैठक में प्लूटो से ग्रह का दरजा चीन लिया था प्लूटो सूरज से करीब 5.9 करोड किलोमेटर दूर है यहां पर सूरज की रोशनी बहुत ही कम मातरा में पहुँचती है जितना प्रकास प्रत्वी पर पूनिम की रात को होता है उतना ही प्रकास सूरज से प्लूटो तक पहुँचता है प्लूटो की जमीन से सूरज को देखने पर आकार में बहुत ही छोटा और बहुत ही कम चमकिला दिखाई देता है और यहाँ पर सूरज का प्रकास प्रित्वी की तुलना में 16 सो गुना कम पहुंचता है तो दोस्तों यह था वो सफर जिसमें हमने जाना अन्य ग्रोश से हमारा सूरज कैसा दिखता है उमीद करते हैं आपको आप बहुत कुछ सीखने को मिला होगा अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसको लाइक जरूर करना काफी महनत करके वीडियो बनाया है वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद अगर आप लिखित में जानकारी पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट रहस्य टेलविजन डॉट कॉम पर विजिट कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन हमने लिंक दिये